नमस्तों डीटिंग मांसवर्फ इससे बहुत बहुत सब्सक्राइब दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि जो एम आधार एप्लिकेशन है जो कि आपने रेजिटर के रहे इससे पहले मैं एक वीडियो बनाए एम आधार के उपर उसमें मैंने कैसे आधार कार्ट को रेजिटर करना है वह सब कुछ मैंने उस वीडियो में बता दिया तो आप लोग चाहे तो उसका जो लिंक है आप लोग उपर में आई बटन है और नीचे डिशिशन में आपको मिल जाएगा तो रेजिटर करने के बाद दोस्तों यहां पे आपको अगर अपने आधार कार्ट को लॉक करने में पॉब्लेम हो रही है तो आज पर आपका जो आधार इमाधार एप्लिकेशन है उसको आपको उपन क आपको वेरीफइाइ जियेकर करने के बाद दूस्तों आपको आपको मॉबायल नंबर है उसको आपको वेरीफाइग कर लेना है अगर आपको अधार कार्ट के साथ नहीं होगा तो आपको परिशानी हो सकते हैं उसके अप लोग जो सेख़िन सेक्षन है वहाँ पर आपको email slash mobile का एक option मिल जाते है उसके आप लोग क्लिक कीजिएगा यहाप लोग verify mobile number पे क्लिक कीजिए और उपर में आपका आधा number डाल देजिए उसके बाद अपना mobile number डाली है जो कि आपने अधार करके सारेइस्टर किया हुआ है उसके बाद यह जो capture code है यहापे डाल के verify कर लिजिए तो इसके बाद मेरा जो नमबर है वो यहाप अगर आपका नमबर पहली बार आप verification कर रहे हो तो आपको यहाप आपका नमबर वेरिफाइड हों दिखेगा यहाप इसके बाद दुस्तों आपको दूप्शन मिल जाते हैं एक है सेट आधार लॉक और दूसरा है लॉक बायमेट्रिक का दूस्त अगर आप लोग चाते हैं तो वहां सबसे पहले दिखा होंगा सबसे पहले आप लोग पे क्लिक कर दिए ऐस आपको यहाप बा लॉक लग बायमेटर्टिक कर पे लौक हो जाएगा इसके दोस्तों आप लोग यहां पे नीचे एक कॉप्षिन देख सकते हैं cóto my आधार क्लिक कर दीजिए और मोग यहां पे आ जाएंगे यहां पर आने के बाद का आप लोग यहां पे देख अक्छाइँ कि जो आईओन हैं यहां पर रेट कलर का यहां पर हो गया है मतलब कि मेरा जो बाइमर्टिक है वो अभी लॉक है अब मैं इसको आपको अनलॉक करना और डिजिबल करना सिखाऊंगो कि आप लोग कैसे इसको पूरी दर्गे से बंद कर सकते हैं या फिर कुछ मिन्टो के लिए आप इसको बंद कर सकते हैं तो वो आप कैसे करोगे आपको इस पर दुबारा से क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद आप लोग यहां पर अनलॉक बायमेट्रिक उप्शन पर क्लिक कर दोगे तो दोस्तों यहां पर आपको दूप्शन मिल जाते हैं एक है अनलॉक बायमेट्रिक और दूसरा है डिजि ूणिष्ट से nå momento 1 mu car करिके दंगा को आ lebih ले लाइंशन में फिकमे भूपया को दिखा दूंगा तो इसके लिए लग्सी डिश्क पिर कलेने के बाद आपको अठीक संदिक करने के बाद लोट हो जाएक पिर जब तक आप बाता कीव सी या फिर 캐ा算 का चाहता है आप लोग जो भी करना चाहते हो आदार अपका complete नहीं होता है, यह unlock position में रहेगा, उसके बाद जब इसका timer complete हो जाएगा, यह automatically lock हो जाएगा, तो हम लोग दुबारा से go to my आदार पर click करते हैं, और यहां पर जो timer है वो आपको यहां पर दिख जाएगा, कि कितने minute के लिए आ आपका जो आदार बायमेटिक है वो unlock हुआ है, तो जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं, यहां पर जो आट मिनिट के टाइम और यहां पर शो कर रहा है, आट मिनिट बात यह जो बायमेटिक मैंने unlock किया है, यह दुबाहा से lock हो जाएगा, और दोस्तों इसके बाद आदार कार्ट को आप लोग कैसे disable कर सकते हैं, यहां पर आपको इहां पर दिखा होंगा, तो इसके बाद आपको यहां पर пожdi के टाइप करना है, वे लूग को नेकित पक्लिक प्लिक ख़ाती है, तो आप बाद हो तब यहां पर पूरी तरिके से डिसिबल हो जाएगा, मतलब कई बंध हो जाएगा, तब लोग यहां पर देख सकते हैं कि मेरा जो Biometric तब यहां पर पूरी तरिके से अनलोक हो चकाए, मतलब कि बंध हो चकाए, जब मैं इसको दुबारा से लॉक करूँ गा, तब जाकर यह lock होगा, automatically lock या पर नहीं होगा तो इसी तरी के से आप लोग अपना जो biometric है उसको यह पर lock या फिर unlock कर सकते हैं दोस्तो आज के लिए बस वीडियो में इतना ही मुझे एक निज़स्त आपको इस वीडियो से कुछ नहीं को सीखने को ज़रूर मिला होगा और इसके लावा दोस्तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए और मेरे चैनल के दूसरी वीडियो से अगर वह पसंद आ रहे है तो प्रीज इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा और जो पास में बेल आइकन है उसको भी क्लिक कर दिएगा और जो नोटिविशन है उसमें आल सिलेक्ट कर लीजिएगा